अस्सलाम वालेकुम जी। तो आज है हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट डे जो कि ऑपरेशन डे है और ये दिन स्टार्ट होगा हमारा ब्रेकफास्ट से, जो कि हमारा होटल स्टे है पैकेज के अंदर इंक्लूडेड, उसी में ये ब्रेकफास्ट भी इंक्लूडेड है। बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट आज करना ज़रूरी भी है क्योंकि आज पूरे दिन में बहुत एनर्जी चाहिए होगी। मैं एक्साइटेड भी हूँ, नर्वस भी हूँ, क्योंकि कोई पता नहीं है क्या प्रोसेस होता है, कितना टाइम लगता है। आ, सुना है कि लोकल एनेस्थीसिया की काफ़ी पेन होती है, बट अभी अगर हमारी हेयर ट्रांसप्लांट गाइड चल रही है तो मैं साथ साथ चीज़ें आपको बताऊंगा। जिस तरह अब मैंने इस टाइम ये जो शर्ट पहनी है, आ, ये बटन डाउन है और यहाँ से यहाँ तक बटन्स। अब इसका ये क्यों ज़रूरी है, अक्सर लोगों को नहीं पता होता, वो हेयर ट्रांसप्लांट में टी शर्ट या पोलो शर्ट्स पहन जाते हैं। उसके बाद जब आपका ये बैंडेज लगती है और आपका सारा हेयर ट्रांसप्लांट होता है तो उसको उतारने में और दूसरी शर्ट पहनने में बहुत मसले होते हैं। तो सबसे ईजी ये होता है कि आप बटन शर्ट पहन के जाओ ताकि इजीली वापस आके इसी तरह बटन खोल के और शर्ट चेंज कर लो। कल जब हमने इस होटल में चेक इन किया है तो स्माइल हेयर और होटल स्टाफ की तरफ से बहुत अच्छी सी एक यहाँ पे बास्केट रखी गई जिसके अंदर बहुत अच्छी मज़े की चॉकलेट्स और स्नैक्स हैं। तो वो उनमें से कुछ चॉकलेट्स उठा के भी मैं साथ अपने बैग में लेके जाऊँगा। कोई एनर्जी वगैरह मेरी डाउन होती है तो मैं फ़ौरन कोई ना कोई चॉकलेट उठा के खा लूँ। Smile hair clinic पहुंचे तो पूरा स्टाफ वेट कर रहा था, सबसे सलाम दुआ हुई, सबने बहुत अच्छे से welcome किया। और उसके बाद हम लोग ऊपर एक फ्लोर पे गए जहाँ पे एक कॉन्सेंट रूम था। वहाँ पे बैठ के एक तकरीबन एट पेजेस की फ़ाइल मुझे दी गई। उस फाइल के अंदर हर तरह का वो क्वेश्चन था जिससे मेरी Medical History उनको पता लग सकती। यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा ऑपरेशन का दिन। स्टेप नंबर वन, आपको ऑपरेशन रूम के अंदर लेके जाते हैं। बहुत फ्रेंडली माहौल है, सारा स्टाफ आपके साथ बड़ा फ्रेंडली बिहेव कर रहा होता है, तो आपको कुछ ऐसा नहीं फील होता कि आपका बड़ा कोई सीरियस ऑपरेशन है। हालांकि ये एक सीरियस ऑपरेशन है क्योंकि आठ घंटे का ऑपरेशन होता है ये। ऑपरेशन रूम में जाने के बाद स्टेप नंबर वन ये है कि आपका Blood Pressure चेक किया जाता है कि आपका Blood Pressure के अंदर कोई इशू तो नहीं आ रहा। उसके बाद आपका ब्लड टेस्ट किया जाता है।
Let's be sure, okay, uh, if you have any chronic diseases of or any drug allergies.
Uh, no.
Okay. Have you ever had any cardiac arrhythmia?
Uh, no.
Ever passed out? You never ever had major surgeries before?
No, no, never.
Okay.
वो सारा कुछ करने के बाद आपके डॉक्टर आके आपको मिलते हैं और वो आपसे आपकी एक्सपेक्टेशंस पूछते हैं कि आपकी जो बॉल्डनेस है, आप कितने बाल दोबारा वापस चाहते हो, आप हेयर लाइन अपनी कहाँ पे चाहते हो। वो आपसे एक एक डिटेल पूछते हैं कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है। आप उन्हें बताते हैं जी मुझे हेयर लाइन यहाँ चाहिए या मुझे इतनी डाउन हेयर लाइन चाहिए या ऊपर चाहिए, बट वो फिर आपको अपना सजेशन देते हैं क्योंकि वो एक डॉक्टर हैं, वो हज़ारों इस तरह के केस कर चुके हैं। वो आपको बताते हैं कि अगर यहाँ पे हेयर लाइन होगी तो बुरी लगेगी, अगर यहाँ पे हेयर लाइन में रखूँगा तो वो अच्छी लगेगी। तो मैंने डॉक्टर साहब को कहा कि मुझे आप पे ट्रस्ट है, आप देखें जहाँ पे आपको बेहतर लगता है, जहाँ पे आपको लगता है कि नेचुरल लुक आएगी, वहाँ पे आप आ, मेरी हेयर लाइन को ड्रॉ कर दें।
हमारा प्रोसेस स्टार्ट हुआ ये हेयर लाइन ड्रॉ करने वाला। और जो मेरा पैकेज था, मैंने आपको पहले भी बताया, मेरे पैकेज का नाम है sapphire F U E diamond package. इस पैकेज का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि डॉक्टर की इन्वॉल्वमेंट पूरे केस में ज़्यादा से ज़्यादा होती है। अदरवाइज़ कुछ ऐसे पैकेजेस हैं जिनमें डॉक्टर हेयर लाइन ड्रॉ करते हैं और बाकी काम आ, बाकी स्टाफ कर रहा होता है। वो भी बहुत एक्सपीरियंस्ड डॉक्टर्स होते हैं जो साथ में कर रहे होते हैं, क्योंकि ये एक बंदे का काम नहीं है, हेयर ट्रांसप्लांट में बहुत लोग इन्वॉल्व होते हैं। सफ़ायर एफ यू ई के अंदर डॉक्टर की इन्वॉल्वमेंट अपनी ज़्यादा से ज़्यादा होती है। उन्होंने मेरी हेयर लाइन ड्रॉ की। हेयर लाइन ड्रॉ करने के बाद दोबारा से आपका हेड शेव किया जाता है। मेरा हेड शेव हुआ और पूरा स्टाफ फिर से फ्रेंडली माहौल के अंदर सब खुश हो रहे थे कि हेड शेव हो रहा है और ये वो। हेड शेव के बाद आता है एक और हमारा बहुत ही मेन स्टेप जो कि लोकल एनेस्थीसिया। लोकल एनेस्थीसिया के बारे में जब से मैंने हेयर ट्रांसप्लांट पे अपनी रिसर्च शुरू की थी तो इंटरनेट पे सब बोलते हैं कि local anaesthesia is the most painful thing जो आप एक्सपीरियंस करोगे, मतलब इतना पेन होता है। तो मेरे दिल में सबसे बड़ा डर जो था इस ऑपरेशन को लेके वो लोकल एनेस्थीसिया का था। हमें हर इंसान ने बोला है कि इतना पेन होता है, पता नहीं क्या होगा। बट जब उन्होंने मेरी हेड की बैक साइड पे जो कि डोनर एरिया होता है वहाँ पे जब एनेस्थीसिया शॉट्स लगाने शुरू किए, एक शॉट, दो शॉट, तीन शॉट, मुझे पेन हुई, बट मुझे मुझे लग रहा था कि ये एनेस्थीसिया की पेन नहीं हो सकती जिस तरह से लोगों ने कहा। मुझे लगा ये शायद अभी वैसे ही कोई इंजेक्शन लग रहे हैं, इसके बाद बाद एनेस्थीसिया होगा, क्योंकि ये वाली वो पेन नहीं है जो मैंने आज तक सुनी है। और तीन या चार एनेस्थीसिया के शॉट्स लगे हैं, उसके बाद मेरा बैक हेड जो है वो नम होना शुरू हो गया, सुन हो गया। मैंने उनसे पूछा कि एनेस्थीसिया भी होना है या हो गया है, उन्होंने कहा यही एनेस्थीसिया था। तो मैं उस टाइम सोच रहा था कि लोगों ने इसको इतना ज़्यादा एग्जेजरेट क्यों किया हुआ इंटरनेट पे, ये इतनी भी कोई बड़ी पेन नहीं है जितना मैं डर रहा था या जितना कोई और इंसान वहाँ जाते हुए डर रहा होगा। मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, पेन होती है जिस तरह आप सोचो आपको इंजेक्शन लगे उसका थ्री एक्स या फोर एक्स पेन कर लो, बस इतनी होती है, इससे ज़्यादा नहीं है। खैर तीन से चार शॉट्स आपको एनेस्थीसिया के लगते हैं। ये तकरीबन दो मिनट या डेढ़ मिनट के अंदर अंदर आपका पूरा जो हेड की बैक साइड है वो नम हो जाती है, सुन हो जाती है। उसके बाद आपको कोई पता नहीं लगता कि आपके सर पे कोई कुछ कर रहा है या नहीं कर रहा, बस आपको फील होता है कि शायद कोई टच कर रहा है, बट कोई पेन नहीं, कुछ नहीं। अब हेड की जो बैक साइड होती है ये डोनर एरिया होता है। डोनर एरिया किसी का बहुत अच्छा होता है, किसी का बहुत अच्छा नहीं होता। मतलब आपके डोनर एरिया पे कितने बाल हैं उस हिसाब से डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि वो डोनर एरिया में से कितने ग्राफ्ट एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, मतलब कितना डोनर एरिया आपको बाल दे सकता है। तो मेरा डोनर एरिया अच्छा था, जिसकी वजह से आ, मेरे डोनर एरिया में से 4500 ग्राफ्ट एक एक सिंगल बाल मतलब निकाला गया। तो 4500 ग्राफ्ट जो है वो एक्सट्रैक्शन हुई उनकी। डोनर एरिया में से 4500 ग्राफ्ट निकालने का टाइम तकरीबन कोई ढाई से तीन घंटे का था। बट मैं एक तो मेरा हेड नाम था, ऊपर से मुझे उन्होंने जाइनेक्स दी हुई थी, जिसकी वजह से मैं ऑलमोस्ट सो ही रहा था, मुझे पता नहीं लगा कि टाइम कैसे गुजरा है। उसके बाद डॉक्टर साहब आए, उन्होंने कहा जी हमज़ा हमने आपकी जो है ना एक्सट्रैक्शन कर ली है, 4500 ग्राफ्ट हम निकाल सकें।
जो कि बहुत अच्छी अमाउंट है। इससे हम आपका हेड काफ़ी हद तक जो है वो फिल करेंगे। उसके बाद अगला प्रोसेस होता है कि सफ़ायर ब्लेड, जो कि मैंने आपको बताया, मैंने पैकेज लिया था sapphire F U E. Sapphire blade अभी तक की सबसे प्रो टेक्नोलॉजी है हेयर ट्रांसप्लांट के अंदर। अदरवाइज़ पहले स्टील ब्लेड या किसी और ब्लेड से तो ब्लेडिंग की जाती है आपके स्कैल्प के ऊपर जहाँ पे बाल लगने होते हैं, बट इस पैकेज में सफ़ायर ब्लेड यूज़ किया जाता है जो सबसे सेफ़ और सबसे रीसेंट टेक्नोलॉजी है। तो डॉक्टर साहब आए। अब पहला एनेस्थीसिया था मेरी एक्सट्रैक्शन के लिए जो कि तीन घंटे पहले दिया था और उसमें एक्सट्रैक्शन स्टार्ट हुई थी। सेकेंड एनेस्थीसिया आपको दिया जाता है जब आपकी इम्प्लांटेशन शुरू होनी होती है स्कैल्प के ऊपर। वो फिर से एनेस्थीसिया के कुछ शॉट्स लगाए। ये वाला एनेस्थीसिया मुझे बैक हेड से थोड़ा सा ज़्यादा पेनफुल लगा, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, नॉर्मल था। तो उसके बाद मेरा फ्रंट जो है, फ्रंट हेड स्कैल्प पूरा नम हो गया, सुन हो गया। उसके बाद डॉक्टर साहब ने ब्लेडिंग शुरू की, पूरे हेड के ऊपर उन्होंने ब्लेड, मुझे उस टाइम ऐसी आवाज़ आ रही थी, मतलब नम था, कुछ नहीं पता लग रहा था क्या हो रहा है, बट आंखें मेरी बंद थी तो मुझे ऐसी आवाज़ आ रही थी कि एक सेब के अंदर बार बार तेज़ी से कोई छुरी एंटर कर रहा है और निकाल रहा है, छोटी छोटी इस तरह की आवाज़ें आ रही थी कानों के अंदर। वरना मुझे फ़ील नहीं हो रहा था कि ये मेरे सर के अंदर कुछ किया जा रहा है, मतलब फ़ील आपको कुछ भी नहीं होता, बहुत नॉर्मल सिंपल सा ये एक मतलब प्रोसेस है, बिल्कुल पेन नहीं होती, एनेस्थीसिया की थोड़ी बहुत होती है, उसके अलावा कोई नहीं। वो प्रोसेस हुआ। उसके बाद डॉक्टर साहब ने कहा कि आपका हेड मैंने कवर कर दिया, अब आपका लंच ब्रेक है। आ, सारे पैकेज के अंदर इंक्लूड होता है। आपसे पहले पूछा जाता है कि आप वेजिटेरियन हैं या नॉन वेज हैं, चिकन खाएंगे, कबाब खाएंगे। मैंने शुरू में कहा था कि मैं TURKEY में हूँ तो भाई कबाब खाऊंगा। तो लंच ब्रेक में मुझे कबाब, साथ में नान, सैलेड, जूस, ये सब सर्व किया गया। पंद्रह मिनट का ब्रेक था, मैंने लंच किया। अभी तक ऑपरेशन के पाँच घंटे कंप्लीट हो चुके थे लंच तक, पाँच घंटे का ऑपरेशन हमारा हो चुका था। फिर मैंने फिफ्टीन मिनट्स का लंच किया। उसके बाद हमारा शुरू हुआ जी इम्प्लांटेशन। एक एक सिंगल बाल को उठा के आपके स्कैल्प के अंदर प्लांट किया जाता है। जो ब्लेडिंग की थी वो मेरी डॉक्टर साहब ने की थी, क्योंकि जहाँ पे उन्होंने ब्लेड से मार्क किया था पूरे स्कैल्प पे, वहीं पे इम्प्लांट होना था। तो वो उस चीज़ के अंदर डॉक्टर साहब का जो अपनी एक महारत है वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। इम्प्लांटेशन बाकी जो स्टाफ था उसने की, क्योंकि डॉक्टर साहब तो मार्क कर गए थे कि यहाँ पे बाल लगने। खैर ढाई से तीन घंटे का अगला प्रोसेस था हमारा, जिसके अंदर मेरे 4500 ग्राफ्ट, सिंगल एक एक ग्राफ्ट को उठा के मेरे स्कैल्प के अंदर इम्प्लांट किया गया। और उसके बाद उन्होंने मेरा हेड को जो है, मैं सो रहा था ऑलमोस्ट इस टाइम में सारा टाइम। अगर आठ घंटे का ऑपरेशन था तो मैं तकरीबन सिक्स एंड हाफ आवर्स सो रहा था, मुझे पता ही नहीं लगा कि टाइम गुजरा कैसे। मुझे उठाया तो पूरा स्टाफ और डॉक्टर गोके बिलिन मेरे सामने खड़े हुए थे और मुझे एकदम अच्छा फील हुआ कि सब इतना खुश हैं तो मेरा ऑपरेशन अच्छा हो गया। आ, उसके बाद सब ने मुझे पूछा कि कैसा फ़ील कर रहे हैं आप। मैंने बताया कि मैं बहुत अच्छा फ़ील कर रहा हूँ, बिल्कुल रिलैक्स हूँ, मुझे कोई भी मसला नहीं हो रहा। तो देन मेरा पूरा डोनर एरिया कवर कर दिया गया। और ऑपरेशन के बाद हम लोग जा रहे हैं अभी होटल वापस, और मैडम तुर्कियान एंड।
ज़का
मेरी दोस्त के साथ बहुत बुरी बात हो गया गाइस।
क्या बुरी क्या, ये तो अच्छी बात हो गई है, अच्छी बात हो गई।
बाकी इंशाल्लाह इंशाल्लाह पेन नहीं होगा, जल्दी से बाल ग्रो होगा, फिर शाहरुख खान के जैसे होंगे।
बट यस, बहुत मज़े का एक्सपीरियंस था, बिल्कुल भी वो बहुत अच्छी सर्विसेज और पेन वगैरह नहीं उस तरह से फील हुआ।
सर्विसेज बहुत अच्छी है इनकी।
ओके जी, बारिशों का मौसम है आज, लेकिन फ़िलहाल होटल के अंदर जाना ज़रूरी है, कोई हल्का जिहा भी कतरा नहीं पहना चाहिए। और ये भाई आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह बैठा हुआ है अपना हेयर ट्रांसप्लांट कंप्लीट करवा के। 4500 ग्राफ्ट्स मेरे यहाँ पे लगाए गए हैं, जो कि आपको इस टाइम नज़र भी आ रहा होगा। और ये जो चीज़ है ये मेरे हेड पे, अब ये जो सारा आपको यहाँ पे बैंडेज नज़र आ रही है बैक साइड पे, ये है डोनर एरिया के ऊपर, क्योंकि डोनर एरिया आपका हार्वेस्ट किया जाता है पूरा, मतलब उसके अंदर से एक्सट्रैक्शन होती है 4500 ग्राफ्ट की। तो मेरा पूरा जो हेड की बैक साइड है उसको कवर कर दिया गया है। और ये जो बैंड है, ये बैंड लगाने की रीज़न ये होती है क्योंकि हर ट्रांसप्लांट के बाद आपका हेड स्वेल होता है, मतलब सूज सो, सोजिश आती है इसके ऊपर। पाकिस्तान में मैंने अक्सर ये सुना हुआ था कि वो ये ट्रांसप्लांट नहीं कराना कभी भी, वो उसका जो है ना वो मसले हो जाते हैं, पूरा मुंह सूज जाता है, वो कोई इन्फेक्शन हो जाती है। दुनिया में हर ट्रांसप्लांट के बाद आपका हेड स्वेल होता है। आ, हमारे अक्सर पाकिस्तान में या डिफरेंट जगहों पे ये बैंड नहीं लगाया जाता, जिसकी वजह से वो स्वेलिंग आपके हेड से नीचे मुंह के ऊपर आ जाती है, तो आपको लगता है कि ये इन्फेक्शन हो गई है। बट ये एक मैंडेटरी चीज़ है कि ट्रांसप्लांट होगा तो ये स्वेलिंग एक दो दिन के लिए आती है। अब यहाँ पे ये बैंड लगाया जाता है थोड़ा टाइट करके, ताकि आपकी स्वेलिंग जो है वो इस बैंड से ऊपर ऊपर हेड के ऊपर ही रहे। अभी भी शायद आपको नज़र आ रहा हो कि मेरा जो सर है उसके ऊपर स्वेलिंग आपको थोड़ी फील हो रही होगी। तो इस बैंड की वजह से सोजिश नीचे मुंह पे थोड़ी कम आई है, शायद यहाँ पे आंखों के नीचे हल्की सी आई है, इससे ज़्यादा नहीं। अगर बैंड ना हो तो मेरा पूरा मुंह काफ़ी सूज सकता है। तो आठ घंटे का प्रोसेस था, अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। Super easy friendly staff, Smile Hair Clinic, मतलब मुझे ये खुशी हुई कि मैंने बहुत अच्छी जगह चूज़ की है अपने हेयर ट्रांसप्लांट के लिए। सब बहुत अच्छे लोग थे। और अगर आप कभी भी हेयर ट्रांसप्लांट करवाने के लिए smile hair clinic आओ, आप मेरा ये कोड यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको कोड लिखा हुआ नज़र आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में भी कोड दे दूँगा। सारी उम्र ये कोड आपको इंशाल्लाह जब तक ये वीडियो पड़ी है वो कोड नीचे आपको मिलेगा। आप इस कोड के साथ अगर smile hair clinic से ट्रांसप्लांट करवाओगे तो आपको बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट मिलेगा। तो डिस्काउंट कौन मिस करता है। और यार मुझे ऐसा लगता है कि मैंने हेयर ट्रांसप्लांट अभी थोड़ा लेट करवाया है। यहाँ पे मैं जितने भी लोगों से मिला हूँ उनकी अगर हेयर लाइन में इतनी सी भी हेयर लाइन पीछे गई है ना, बाकी बाल बहुत अच्छे हैं, इतनी सी भी हेयर लाइन पीछे गई है, वो अपना ट्रांसप्लांट करवाने के लिए पहुंच जाते हैं। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप जल्दी ट्रांसप्लांट करवा लोगे, मतलब आपका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा नहीं हुआ और आपने ट्रांसप्लांट करवा लिया, तो आपके पैसे भी कम लगेंगे क्योंकि आपके ग्राफ्ट कम लगेंगे।
जितने ज़्यादा आप बॉल्डनेस, जितने ज़्यादा गंजे होने के बाद ट्रांसप्लांट करवाओगे उतना ट्रांसप्लांट आपका महंगा होगा, क्योंकि उतने ज़्यादा ग्राफ्ट एक्सट्रैक्ट करने पड़ेंगे और उनको इम्प्लांट करना पड़ेगा, तो वो आपका केस काफ़ी बड़ा होगा। तो जितना टाइम से ट्रांसप्लांट करवा लोगे उतना अच्छा है। बहुत नॉर्मल चीज़ है, बहुत सिंपल प्रोसेस है। खैर वहाँ से जब मेरा ऑपरेशन कंप्लीट हुआ तो smile hair clinic ने ये एक बैग मुझे दिया है। खैर इसके अंदर है जी सबसे पहले तो एक नेक पिलो दिया गया है। अब ये नेक पिलो क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हेयर ट्रांसप्लांट के बाद जो आपकी फाइव नाइट्स हैं पोस्ट ऑपरेशन, वो मैं सीधा लेट के नहीं सो सकता हूँ। ऑब्वियस रीजंस आपके सामने, मैं आपको वीडियो में लेट के भी दिखाऊंगा कि किस तरह लेट के सोना है। तो खैर ये आप इस तरह पहन लेते हो, इसको मैं ज़रा बाद में दिखाता हूँ। खैर इसके बाद इसके अंदर आपकी जो डिफरेंट मेडिसिन्स इन्होंने दी हैं, कोई इसके अंदर पेन किलर्स हैं और स्वेलिंग के लिए या जो भी चीज़ें हैं, सारी मेडिसिन आपको साथ दी हैं। ये नहीं कि जाओ बाहर से अपनी मेडिसिन ख़रीद लो। उसके बाद इसके अंदर है जी smile hair clinic का लोशन और शैम्पू। इसके बाद इसके अंदर एक तो स्ट्रैप आ गया, फिर दो ये दिए क्योंकि जिस तरह मेरा ऑपरेशन हुआ है तो कुछ लोगों का ब्लड ज़्यादा थिन होता है, जिसकी वजह से रात को वो ड्रॉप्स गिरने शुरू होते हैं, तो आपका कपड़े भी ख़राब हो सकते हैं और आपके पिलो के ऊपर भी ब्लड स्टेन्स आ सकते हैं। तो दो ये कवर दिए ताकि आप इनको अपने पिलो के ऊपर लगा लो कि अगर फॉर एग्जांपल आपकी थोड़ी सी ब्लीडिंग होती है रात को, जो कि एक नॉर्मल चीज़ है, तो कोई मसला ना हो। फिर उसके अलावा इसके अंदर पोस्ट ऑपरेशन इंस्ट्रक्शंस हैं, सारी बुक है ये, इसके अंदर एक एक चीज़ आपका कोई भी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस जो होते हैं वो इस पर लिखे हुए हैं। फिर इसके अलावा मास्क हैं, अगर आप मास्क लेना चाहो। एक हैट है, ये हैट भी एक फ़िलहाल तकरीबन twenty days to thirty days मैं ना जिम कर सकता हूँ ना वॉक कर सक वॉक कर सकता हूँ, जिम नहीं कर सकता, कैप नहीं ले सकता, कोई हैवी मुशक्क़त नहीं कर सकता, वेट नहीं उठाने। और कैप भी अगर लेनी है तो वो ये वाली लेनी है क्योंकि ये थोड़ी खुली कैप होती है। खैर ये फिर एक और मेडिसिन है। तो खैर ये था हमारा आज का दिन, बहुत लंबा दिन था। मेरे बोलने से शायद आपको पता लग रहा हो एनर्जी थोड़ी सी बोल बोल के ना डाउन है, क्योंकि पहले ऑपरेशन हुआ है पूरा दिन। और अभी फ़िलहाल तो थोड़ी देर में मैं बस चेंज करूँगा, सो जाऊँगा। कल हमारा वॉश डे है, कल मेरी ये बैंडेज सारी उतर जाएगी। ओके सो सोने का तरीका भी मैं आपको अभी बता देता हूँ कि इसके अंदर सोना बहुत इंपॉर्टेंट ये एक चीज़ है। आ, ये जो आपको नेक पिलो दिया गया है, इस नेक पिलो को लगाना है। और लगाने एक तरीका तो ये है कि मैं इस तरह ऊपर से लेके जाऊँ, बट उसमें चांसेस हैं कि ये मेरे ग्राफ्ट को टच कर सकता है तो काम ख़राब हो सकता है। मैं इसको इधर से इस तरह करूँगा, यहाँ से करके, और इसको मैं घुमा लूँगा अपनी नेक पे। ये घूमा, इसको हम लॉक करेंगे यहाँ पे। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि हम एक पिलो इस तरह रखेंगे यहाँ पे, एक पिलो ऐसे रखेंगे और एक पिलो को हम दरमियान में रखेंगे ताकि हमारा हेड जो है वो इससे दूर रहे, इसके बिल्कुल भी इसको टच नहीं होना चाहिए। <laughs> मैक्सिमम एंगल मेरा ये है, मुझे चार से पाँच दिन इस तरह से सोना है, जो कि I think ठीक है, बंदा इस तरह से इजीली सो सकता है, कोई मसला नहीं है। कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी तो पड़ता है।
अस्सलाम वालेकुम, good morning. Day two post operation. कल हमारा ऑपरेशन था और आज डे टू है। मैं फ़िलहाल अभी उठ के नाश्ता वगैरह कर रहा हूँ। वही जो हमारे इस पूरे पैकेज के अंदर होटल स्टे इंक्लूडेड है, उसी होटल का ये ब्रेकफास्ट है। और मैं बहुत अच्छा और फ्रेश फील कर रहा हूँ, सही नींद वगैरह आई है। अभी ज़रा खाना शाना खा लें, फिर बताता हूँ आज का क्या प्लान है। अभी हम लोग जा रहे हैं वॉश के लिए। आज मेरी ये बैंडेज जो है ये उतर जाएगी और सर पूरा क्लियर हो जाएगा। मेरे इस पूरे हेयर ट्रांसप्लांट के जो प्रोसेस था उसमें सबसे बड़ी सपोर्ट है महा, क्योंकि सारे बैग्स आज महा ने पैक किए, हर चीज़, मतलब महा मुझे पानी भी ख़ुद नहीं पीने दे रही। थैंक यू सो मच यार।
Rana, I'm so happy to meet you. I hope you had a great experience here. I'm hoping to see you again soon. Goodbye.
Thank you so much. खैर हम लोग पहुंचे क्लिनिक, टीम से दोबारा मुलाकात हुई। आज वॉश डे है। वॉश में सबसे पहले आके आपकी वो बैंडेज रिमूव करते हैं। बैंडेज रिमूव करने के बाद आपके पूरे स्कैल्प को एनालाइज करते हैं, चेक करते हैं कि उसके अंदर आपके जो ग्राफ्ट हैं, जो आपका कल ऑपरेशन हुआ था, क्या अभी तक सब चीज़ें ठीक हैं। आ, सारा आपको बताते हैं कि हमें कोई भी इन्फेक्शन नज़र नहीं आ रही और ऑल गुड। उसके बाद स्टार्ट होता है आपका फर्स्ट वॉश। फर्स्ट वॉश के लिए आपको क्लिनिक ही जाना पड़ता है, क्योंकि आपकी बैंडेज रिमूव करने के बाद आपका पहला वॉश होता है तो वो क्लिनिक खुद करता है। बैंडेज रिमूव हुई, उसके बाद उन्होंने मेरे रेसिपिएंट एरिया के ऊपर एक लोशन अप्लाई किया और उसके बाद मुझे एक हॉल में ले गए जहाँ पे सामने एक बड़ी स्क्रीन थी जिस पे मुझे अच्छे से ब्रीफ किया गया कि नेक्स्ट एक मंथ में मैंने अपना हेड वॉश कैसे करना है। ये भी पूरी एक टेक्निक है कि हेयर ट्रांसप्लांट के बाद आपने हेड वॉश कैसे करना होता है। उस ब्रीफ के बाद मेरा हेड वॉश प्रोसेस कंप्लीट हुआ। देन मुझे कुछ विटामिन चाहिए थे, विटामिन, सीरम, काफ़ी यहाँ पे चीज़ें होती हैं, आप उनसे डिस्कस करके अपने केस के अकॉर्डिंग कोई भी चीज़ें यहाँ से ले सकते हो। मैंने कुछ विटामिन लिए और मिनॉक्सिडिल एंड फिनेस्ट्राइड स्प्रे लिया। उसके बाद क्लिनिक को हमने फाइनल गुड बाय किया। ये आपका क्लिनिक पे लास्ट विजिट होता है। इसके बाद अगर आप चाहो तो फॉरेन फ्लाइट लेके अपनी कंट्री वापस जा सकते हो, बट मैं अगले टेन डेज इस्तांबुल में स्टे करूंगा, वैसे ही घूमूं फिरूंगा, थोड़ा सा रेस्ट करूंगा यहाँ पे, और उसके बाद मैं पाकिस्तान वापस जाऊंगा। तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और आप सबका बहुत शुक्रिया। लास्ट वीडियो पे आप लोगों ने इतनी दुआएं दी और इतना प्यार दिया, थैंक यू सो मच। मैं कोशिश करूँगा कि हेयर ट्रांसप्लांट से रिलेटेड और जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों तक पहुँचाता रहूँ। खैर दुआओं में याद रखिएगा। और अगर आपने हेयर ट्रांसप्लांट करवाना हो तो smile hair clinic पे आप मेरा ये कोड यूज़ कर सकते हो, जिससे आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। खैर जी, अल्लाह हाफिज़।